Everyone, I welcome you to AANKALAN YouTube channel. आज हम कंटिन्यू करेंगे Physics की टेस्ट सीरीज जो कि Railway Group-D examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐड करे हैं, तो आप इन्हें ज़रूर अच्छे से अटेम्प्ट करिएगा। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे आपको ये पीडीएफ डाउनलोड फॉर्म में मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है। आप AANKALAN APP को डाउनलोड करें गूगल प्ले से, जहां पे आपको वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, Videos को लाइक करें और मैक्सिमम लोगों तक इन्हें ज़रूर शेयर करें। तो टेस्ट सीरीज़ शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विद्युत हीटर में प्रयुक्त सामग्री है। तो आपको बताना है कि विद्युत हीटर में क्या इस्तेमाल होता है। ऑप्शंस हमारे पास है टंगस्टन, निक्रोम, पीतल या फिर इस्पात। करेक्ट आंसर है निक्रोम। तो जो विद्युत हीटर है उसमें निक्रोम का इस्तेमाल होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले काम करने वाले लेज़र का आविष्कार किसने किया था? तो आपको इस क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है। आप हो सकता है कि आप ऐसा पढ़े कि सबसे पहले लेज़र का आविष्कार किसने किया था, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि काम करने वाले लेज़र का आविष्कार किसने किया था, ये क्वेश्चन है। ठीक है, जो लेज़र वर्किंग है उसका आविष्कार किसने किया था। ऑप्शंस हैं A H Taylor, W K Roentgen, T H Menon या फिर फ्रेंड मॉरिसन। करेक्ट आंसर है option C, that is T H Menon. Next question, वक्र के चारों ओर घूमने वाली कार पर किस प्रकार का बल कार्य करता है? जब कोई भी कार या फिर कोई भी व्हीकल कर्व में मूव कर रही है, है ना, तो उस वक्त कौन से बल का, कौन सा बल उस वक्त कार्य करता है, ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं के केंद्रापसारक बल, एकजुट बल, केंद्राभिमुख बल, ओके, और या फिर है गुरुत्वाकर्षण बल। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, जो कि है केंद्राभिमुख बल। जो केंद्राभिमुख बल होता है वो कब लगता है? जब कोई भी, जैसे यहाँ पे ऑप्शन ये क्वेश्चन में हमारा कार दिया हुआ था, ठीक है, तो जब कोई भी चीज़ किसी कर्व में मूव करी है, जैसे अगर वो सर्कुलर पाथ में मूव करेगी तब भी वो कौन सा बल उसमें लगेगा? केंद्राभिमुख बल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग के लिए उचित किरणें हैं। The proper rays for radio carbon dating. तो रेडियो कार्बन डेटिंग के लिए कौन से उचित किरण है ये आपको बताने हैं। पराबैंगनी किरण है या फिर अवरक्त किरण या फिर ब्रह्मांडीय किरण या फिर एक्स रे। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा कार्बन डेटिंग के लिए प्रॉपर है। ठीक है, कार्बन डेटिंग के लिए उचित कौन सा है इनमें से। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ब्रह्मांडीय किरण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवेग परिवर्तन की दर है, rate of change of momentum. Options हैं हमारे पास क्षेत्र, दबाव, बल या फिर वेग। तो संवेग परिवर्तन की दर है तो आपको इसमें से बताना है किस चीज़ की है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी, बल की। और इसका आप फॉर्मूला देख सकते हैं, यहाँ पे है, आपको मोमेंटम हमें दिया हुआ है एम इंटू वी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों के संदर्भ में एक व्यवहार्य जैव ईंधन के रूप में इथेनॉल प्राप्त किया जा सकता है। ऑप्शंस हैं आलू, चावल, गन्ना या फिर गेहूँ। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी, जो कि है गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय त्रिज्या को व्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त इकाई कौन सी है? ऑप्शंस हैं फर्मी, आर्मस्ट्रॉन्ग, माइक्रोन या फिर नैनोमीटर। तो आपको बताना है कि नाभिकीय त्रिज्या को व्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त इकाई कौन सी है। करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, जो कि है फर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश किसी तंत्र या तंत्र से उस पर बाहरी बल द्वारा ऊर्जा का यांत्रिक स्थानांतरण है। ऑप्शंस हैं काम, शक्ति, तीव्रता या फिर बल। Dash is the mechanical transfer of energy to a system or from a system by a external force on it. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है वर्क, ठीक है। तो जो कोई भी मैकेनिकल, तो हम यहाँ पे अगर इसको फिल कर दें तो यहाँ पे हो जाएगा वर्क, ठीक है। Work is a mechanical transfer of energy to a system. जब हम किसी सिस्टम पे बल लगा रहे हैं, ठीक है, एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है किसी सिस्टम में या फिर सिस्टम से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, तो एक उसमें क्या लगता है, बल लगता है, है ना। तो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, वर्क बोलते हैं, जब एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है सिस्टम में या फिर सिस्टम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the speed of electromagnetic waves is the same for. विद्युत चुंबकीय तरंगों की गति समान होती है, किसमें होती है समान? सभी माध्यम में, सभी तीव्रता, सभी आवृत्तियों में या फिर सभी तरंग दैर्ध्य। तो आपको बताना है the speed of electromagnetic waves is same for. तो जो स्पीड होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेम किसके लिए होती है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सभी तीव्रता, ऑल इंटेंसिटीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is impulse equal to impulse किसके बराबर है? ऑप्शंस हैं गति में परिवर्तन के बराबर, बल में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन या फिर त्वरण में परिवर्तन। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गति में परिवर्तन। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मैक्सिमम लोगों तक इन्हें शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रकार की तरंगे अन्य तरंगों से भिन्न हैं? ऑप्शंस हैं प्रकाश तरंगे, एक्सरे, रेडियो तरंगे या फिर ध्वनि तरंगे। करेक्ट आंसर है ध्वनि तरंगे। तो लाइट वेव्स, एक्सरेज और रेडियो वेव्स एक और साउंड वेव्स पूरे डिफरेंट है इन तीनों से ही, है ना। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जो ऑल थ्री थे, लाइट वेव्स, एक्सरेज और रेडियो वेव्स, वो ट्रांसवर्सल थे, ठीक है। और जो साउंड वेव्स होते हैं वो कौन से वेव्स होते हैं? लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। तो अब आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल लगाने के बिंदु और घूर्णन अक्ष के बीच में लंबवत दूरी कहलाती है। The perpendicular distance between the point of force and axis of rotation is called. Options हमारे पास है आघूर्ण भुजा, ऊंचाई, निष्क्रियता के पल या फिर कोणीय गति। यहाँ पे करेक्ट आंसर है आघूर्ण भुजा, ठीक है। जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है point of application of force, जहाँ से फोर्स लगाया जा रहा है, and the axis of rotation, जहाँ से रोटेशन होगा, ठीक है, उसकी एक्सिस, तो उन दोनों के बीच में, उस, उन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उनको क्या बोलते हैं, ये आपसे पूछा गया था और ये हमारा एक करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, electricity is produced through dry cell from. शुष्क सेल द्वारा विद्युत का उत्पादन होता है। कौन सी एनर्जी प्रोड्यूस होती है? नेक्स्ट, ये हमारे ऑप्शंस हैं रासायनिक ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा या फिर परमाणु ऊर्जा। करेक्ट आंसर है रासायनिक ऊर्जा, ठीक है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, उपग्रह में, उपग्रह की समयावधि निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करती है? ऑप्शन है हमारे पास पृथ्वी की त्रिज्या, उपग्रह की ऊंचाई, उपग्रह का द्रव्यमान या फिर इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा उपग्रह का द्रव्यमान।
फिफ्टींथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। जो सदिश राशि होती है वो मैग्नीट्यूड पे भी डिपेंड करती है और एक उसके डायरेक्शन पे भी डिपेंड करती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शंस हमारे पास है त्वरण, विद्युत प्रवाह, ताकत और वेग। करेक्ट आंसर हो जाएगा विद्युत प्रवाह। और बाकी सब जो एक्सेलरेशन है, फोर्स है, वेलोसिटी है, त्वरण, ताकत और वेग, ये सारे ही क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। आप AANKALAN APP डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से, जहाँ पे आपको वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये वीडियो एंड होने के बाद आप गूगल प्ले से AANKALAN APP को ज़रूर डाउनलोड करें। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, संगीत समारोह के लिए बनाए गए हॉल की दीवारें। तो आपको बताना है the walls, the walls of the halls built for music concert should. तो जो म्यूजिक कंसर्न्स होते हैं जिस भी हॉल में, तो वहाँ पे किस टाइप का वॉल्स होनी चाहिए, किस टाइप की वॉल्स बनानी चाहिए आपसे पूछा है। ऑप्शन हैं ध्वनि बढ़ाना, प्रतिबिंबित ध्वनि, संचारित ध्वनि, अवशोषित ध्वनि। The correct answer here is D, that is absorb sound. तो जो वॉल्स होती हैं वो इस टाइप की वॉल्स होती हैं जो कि क्या करती हैं, साउंड को एब्जॉर्ब करती हैं। Okay, seventeenth question is the energy by virtue of its position is known as. अपनी स्थिति के आधार पर ऊर्जा कहलाती है। ऑप्शंस हैं गतिज ऊर्जा, संभावित ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा या फिर उष्ण ऊर्जा। करेक्ट आंसर है यहाँ पे संभावित ऊर्जा। तो energy by virtue of its position उसको क्या बोला जाता है, संभावित ऊर्जा बोलते हैं। अपनी स्थिति के आधार पर जो ऊर्जा कहलाती है उसको पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पिंड पर थोड़े समय के लिए कार्य करने वाले बल को कहते हैं। The force acting on a body for a short time, कोई बॉडी है और उस पर फोर्स काम कर रहा है, ठीक है, पर ये जो फोर्स है वो बहुत कम टाइम के लिए है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, औसत बल, गति, आवेग या फिर तनाव। करेक्ट आंसर है आवेग, इसको हम बोलेंगे इम्पल्स, ठीक है। Next question, one fem femtometre is equal to how many metres. तो आपको बताना है कि एक फेमटोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है। ऑप्शंस हमारे पास है ten raise to the power minus twelve, ten raise to the power minus fourteen, one raise to the power minus fifteen या फिर one raise to the power minus twenty four. Correct answer है one raise to the power minus fifteen.
और भी यहाँ पे आपको दिए हैं वन जो नैनोमीटर है वो कितने मीटर्स के इक्वल होता है? Ten raise power minus nine metres, ठीक है। और आपको पिकोमीटर, टेरा, पेंटा ये सब दिए हैं, आपको ये लर्न करना है, ठीक है। इनमें से कोई भी आ सकता है आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस परिघटना के कारण रंगीन कांच को महीन पाउडर में कुचलने पर सफ़ेद दिखाई देता है? ऑप्शंस हैं कुल आंतरिक प्रतिबिंब, विवर्तन, बिखरने या फिर अपवर्तन। करेक्ट आंसर है बिखरने पे, ठीक है। तो जो यहाँ पे कलर्ड ग्लास है वो वाइट कलर का हो जाता है जब हम उसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। और वो किस वजह से होता है? स्कैटरिंग की वजह से, बिखरने की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शंस हमारे पास हैं सौर सेल, ग्रामोफोन, माइक्रोफोन या फिर ध्वनि विस्तारक यंत्र। करेक्ट आंसर है माइक्रोफोन। तो जब साउंड एनर्जी को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं, तो किस किसके द्वारा किया जाता है? माइक्रोफोन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोरेज बैटरियों में किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शंस हमारे पास हैं कॉपर, लेड, टीएन या फिर जिंक। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है लेड, ठीक है। सीसा, सीसा का यूज किया जाता है स्टोरेज बैटरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है? The working principle of washing machine आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शंस हैं केंद्रापसारण, डायलिसिस, विपरीत प्रसारण या फिर प्रसार। करेक्ट आंसर है सेंट्रीफ्यूगेशन, दैट इज केंद्रापसारण। तो आपको वर्किंग प्रिंसिपल जब भी वॉशिंग मशीन का पूछेंगे तो आपको याद रखना है वो सेंट्रीफ्यूगेशन के वजह से होता है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस प्रकार की तरंगों का उपयोग रात्रि घटी तंत्र में किया जाता है? Which one of the following types of waves are used in night vision apparatus? तो रात्रि दृष्टि में किस तंत्र का उपयोग किया जाता है? रेडियो वेव्स का, सूक्ष्म तरंगों का, इंफ्रारेड तरंगों का या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर है C, that is infrared waves, infrared तरंगों का यूज किया जाता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है आज की टेस्ट सीरीज का, Which one of the following does a TV remote control unit use to operate a TV set? TV remote control unit TV set को संचालित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग करती है? ऑप्शंस है प्रकाश तरंगे, ध्वनि तरंगे, सूक्ष्म तरंगे या फिर रेडियो तरंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है रेडियो तरंगे।
तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको इसी तरह के most important test series attempt करने हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल में जाके प्लेलिस्ट से और भी सब्जेक्ट्स के टेस्ट सीरीज़ देख सकते हैं, जो कि आपका Railway Group-D एग्जामिनेशन में डेफिनेटली आपके स्कोर को इंक्रीज़ करेगा। ओके, तो और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो please subscribe our channel, like our videos और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचे। Thank you and have a good day.